नमस्कार, मैं डॉक्टर अजीत भारती आज फिर आपके लिए mp board कक्षा 12 हिंदी विषय के अंतर्गत तुलसीदास का परिचय लेकर आया हूँ। तो परीक्षा में प्रश्न किस तरह से पूछे जाते हैं, उसमें प्रश्न इस तरह से पूछे जाते हैं कि तुलसीदास का परिचय निम्नलिखित बिंदुओं के आधार पर दीजिए। मान लो इस तरह से पूछे जा सकते हैं और उसमें दो जो बिंदु कौन से दिए होंगे, जैसे मान लो दो रचनाएं, भाषा, शैली और साहित्य में स्थान। तो सबसे पहले आप क्या करेंगे, कॉपी में काले पेन से हेडिंग डालेंगे ये उत्तर, ठीक। उत्तर लिखने के बाद फिर काले पेन से ही लिख देंगे तुलसी का दास का परिचय। आप ये लाल पेन से ना लिखें, काले पेन से ही लिखें, ठीक है। तो इतना लिखने के बाद फिर हम दो रचनाएं ये भी काले पेन से हेडिंग डाल देंगे और उसके अंतर्गत लिख देंगे रामचरितमानस और दूसरी लिख दी हमने गीतावली। आप तो कोई भी उनकी दो रचनाएं लिख सकते हो, विनय पत्र का भी लिख सकते हो, दोहावली भी लिख सकते हो, ठीक है। जो आपको याद हो वो लिख दो। फिर हम भाषा हेडिंग डालेंगे काले पेन से और उसके अंतर्गत लिखेंगे तुलसीदास संस्कृत भाषा के बड़े जानकार थे। उसके बाद भी उन्होंने लोगों की भाषा अवधि और ब्रज को अपनाया। इनकी भाषा में लोकोक्ति और मुहावरों का विशेष प्रयोग दिखाई देता है। भाषा मधुरता, भाषा की मधुरता ने काव्य में चार चांद लगा दिए हैं। भाषा का प्रभाव इतना है कि आज भी लोगों के होठों से उनकी काव्य पंक्तियां सुनी जा सकती हैं। फिर हम काले पेन से ही हेडिंग डालेंगे शैली। शैली में लिखेंगे तुलसी की रचनाओं में किसी विशेष शैली का प्रयोग नहीं दिखाई देता है। उन्होंने सभी प्रमुख शैलियों का प्रयोग किया है। रामचरितमानस में प्रबंध और विनय पत्रिका में गेय शैली का प्रयोग किया है। कवितावली में कवित और वरवय, रामायण में छप शैली का प्रयोग दिखाई देता है। कुछ रचनाओं में वर्णनात्मक, उपदेशात्मक शैली का प्रयोग मिलता है। तो ये हो गया आपका शैली का। फिर हम हेडिंग डाल देंगे साहित्य में स्थान काले पेन से और उसके अंदर लिखेंगे उत्तर तुलसीदास भक्ति काल के प्रमुख कवि हैं। उन्हें जन कवि माना जाता है। उनके हृदय में लोकमंगल की भावना थी। वे सभी के लिए सुख की कामना करते हैं। उनकी रचनाओं में मानव जीवन के सभी चरित्र मिलते हैं। वास्तव में तुलसीदास लोकनायक थे। ऐसे रचनाकार को समस्त जगत सदैव नमन करता रहेगा। तो ये हो गया आपका तुलसीदास का परिचय, ठीक है। अगर इससे संबंधित कोई डाउट हो, आपको प्रश्न पूछना हो तो हमें कमेंट करके अवश्य बताइएगा। और इसी तरह से हिंदी से संबंधित किसी प्रकार का कोई आपको कंटेंट या विषय वस्तु चाहिए तो हमें ज़रूर कमेंट करके बताइएगा, हम प्रयास अवश्य करेंगे। तो फिर आज के लिए इतना ही। आपको ये सब समझ में आ गया होगा। इसी तरह से साफ शुद्ध और स्वच्छ उत्तर लिखेंगे तो निश्चित तौर में आपको पूरे में पूरे अंक मिलेंगे। आज के लिए इतना ही, धन्यवाद।